दोस्तों, क्या आप इस जंगली जड़ी बूटी के बारे में जानते हैं? अगर नहीं तो देखिए दोस्तों पूरा वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, हमारे धरती पर तरह तरह की जंगली जड़ी बूटियाँ मौजूद हैं, लेकिन हमें इसके बारे में जानकारी नहीं रहती है और हम अपना इलाज इनसे ना करके एलोपैथ के चक्कर में पड़ के बहुत से लाखों रुपए और बहुत समय बर्बाद कर देते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और जंगली जड़ी बूटी के बारे में जानकारी लेकर आया हूँ। अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आप इस्तेमाल करिए और अपनी बीमारी को जड़ से गायब करिए। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इसमें आंवले की तरह छोटे-छोटे फल लगे हैं। दोस्तों, ये देखिए, जैसा कि आपको दिख रहा होगा वीडियो में, ये आंवले की तरह छोटे-छोटे इसमें फल लगे रहते हैं दोस्तों, और इसे छोटा आंवला के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये जंगली जड़ी बूटी का नाम है छोटा आंवला। दोस्तों, ये तरह-तरह की बीमारियों को ठीक करने की जड़ी बूटी होती है, लेकिन दोस्तों हमें इसके बारे में जानकारी नहीं रहती है और हम इसका इस्तेमाल भी नहीं करते हैं और इसे उखाड़ कर फेंक देते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये जान लीजिए, आप अगर आपको ये जड़ी बूटी मिलती है तो कभी आप इसे उखाड़िएगा मत, इसे फेंकिएगा मत दोस्तों। इसलिए किसी न किसी के काम ज़रूर आएगा, अगर आपके काम नहीं आएगा तो किसी और के काम आएगा। तो दोस्तों, आज मैं इसी के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी देने जा रहा हूँ। अगर आपको जानकारी पसंद आती है, अगर आपको लगता है कि जानकारी हमारे लिए सही है और हमें कुछ फ़ायदा होगा, तो हमारे छोटे से चैनल desi gharelu Gyan को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि हम आपके लिए जो अच्छी अच्छी वीडियो लाएँ सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, ये छोटा आंवला जंगली ज-, जंगली जड़ी बूटी है दोस्तों, और ये बहुत ही ढूँढने पर, जान लीजिए एक तरह से संजीवनी बूटी है दोस्तों, ये बहुत ही ढूँढने पर मिलती है। दोस्तों, मैं इसे कई दिन से तलाश कर रहा था आप लोगों को वीडियो बनाने के लिए, लेकिन दोस्तों आज ये मुझे मिली है, तो आज मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देने जा रहा हूँ। दोस्तों, सबसे पहले जान लीजिए, जिसको विटामिन सी की कमी रहती है दोस्तों, तो उसके लिए ये रामबाण साबित हो सकता है। दोस्तों, विटामिन सी की कमी से हमें स्कर्वी रोग हो जाता है, तो आप विटामिन सी की कमी को नींबू, संतरा और तरह तरह के फल फ्रूट से दूर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आप पूछा जाए तो दोस्तों आंवला होता है, और छोटा आंवला दोस्तों तो रामबाण होता है उसके लिए। तो दोस्तों, अगर आपको भी ऐसी कोई समस्या है, अगर आप विटामिन सी से परेशान हैं, आपका विटामिन सी कम रहता है, तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आप इसके पत्ते और इसके फल को दोस्तों ले जाइए और इसकी चटनी बनाकर खाइए, आपका विटामिन सी धीरे-धीरे जड़ से गायब होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपके बालों में दिक्कत रहती है, आपके बालों का रूखापन रहता है दोस्तों, आपके बाल में शाइनिंग नहीं आती है, आपके बाल टूट कर गिर रहे हैं, तो दोस्तों आप इसको ले जाइए और इसको पिसवा कर अपने बालों पर लेपन करिए। दोस्तों, दो घंटे बाद आपको गर्म पानी से धो लेना है। आप देखेंगे एक हफ्ते में आपके बालों की शाइनिंग आ गई। आपको जो रूसी जू डेंड्रफ की दिक्कत थी दोस्तों, वो भी जड़ से गायब होने लगी है।
दोस्तों, अगर आपको फोड़े फुंसी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे करे हैं तो आपको क्या करना है, आप इसको ले जाइए और इसका पतला सा पेस्ट बना लीजिए। इसको ले जाइए सिलबट्टे पर पिसवा कर पतला सा पेस्ट बनवाइए और आपको अपने फोड़े फुंसी वाली जगह पर इसको लगा लेना है। दोस्तों, इसमें थोड़ा खट्टापन होता है दोस्तों और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको चर्म रोग, दांत, खात, खुजली की दिक्कत है, तब भी आप इसको पिसवा कर अपने चर्म रोग पर लगाइए दोस्तों। आप देखेंगे मात्र तीन दिन में आपका चर्म रोग गायब हो गया है। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको मान लीजिए कहीं पर मोच की आ गई है और आप बहुत ज़्यादा दर्द से परेशान हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, आप इसको पीस लीजिए। पीसने के बाद आप इसमें एक चम्मच देसी घी मिलाकर थोड़ा तवे पर गर्म कर लीजिए दोस्तों, और जहाँ पर आपको मोच आई है वहाँ पर इसको रख कर किसी सूती कपड़े से बांध दीजिए। आप देखेंगे कि पाँच मिनट में आपका दर्द एकदम गायब हो चुका है। तो दोस्तों, जंगली जड़ी बूटियाँ हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं, बस हमें इनके बारे में जानकारी नहीं रहती है। तो यही जानकारी दिलाने की कोशिश करता हूँ मैं अपने छोटे से चैनल desi gharelu Gyan के माध्यम से। तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है, अगर आपको लगता है कि आपको फ़ायदा होगा, तो दोस्तों आप हमारे छोटे से चैनल desi gharelu Gyan को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, आते रहेंगे आपके लिए ऐसी नई नई वीडियो लेकर। तब तक के लिए टेक केयर। मेरी यही आशा है दोस्तों, आप लोग सदा स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें, आयुर्वेद को अपनाएं और ज़्यादा एलोपैथ पे डिपेंड न रहें। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।